तो दोस्तों फिर हम बात करने वाले हैं PNB that is Punjab National Bank के Q2 FY25 के रिजल्ट्स के बारे में, जो आज हमें ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर को फाइनली आउट होते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो देखते हैं कि किस तरह का परफॉर्मेंस बैंक ने हमें यहाँ पर क्वार्टर टू में दिखाया है। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर चेक करेंगे बैंक का टोटल इनकम, जितने भी फिगर्स है वो रुपीज़ इन लैक्स में, और यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे बैंक के कंसोलिडेटेड नंबर्स। लास्ट ईयर इनकम कितना था? 29,857 करोड़, लास्ट क्वार्टर में था 32,759 करोड़ और इस क्वार्टर में 35,111 करोड़ का। तो इनकम बैंक का yearly as well as quarterly दोनों बेसिस के ऊपर जो है वो काफ़ी बढ़िया तरीके से बढ़ा हुआ है। Second thing expenses last year 23,000 crore, last quarter में 26,000 करोड़, इस क्वार्टर में 28,000 करोड़ के। तो बैंक के एक्सपेंसेस भी yearly as well as quarterly दोनों बेसिस के ऊपर जो है वो थोड़े से बढ़ चुके हैं। अब मेन थिंग यहाँ पर provisioning and contingencies. Last year provisioning थी 3036 करोड़ की, लास्ट क्वार्टर में थी 780 करोड़ की, इस बार सिर्फ 183 करोड़ की है। तो प्रोविजनिंग बैंक की ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस के ऊपर शार्पली कम हुई है, तो प्रॉफिट आपको उतना ही ज़्यादा स्पाइक करता हुआ देखने को यहाँ पर मिलेगा। Finally net profit for the period की अगर हम बात करें तो लास्ट ईयर बैंक का प्रॉफिट था समथिंग अराउंड 1764 करोड़, लास्ट क्वार्टर में था 3716 करोड़, इस क्वार्टर में 4431 करोड़ का। तो profit yearly more than double हो चुका है। As well as Q on Q basis के ऊपर भी काफ़ी बढ़िया जंप हमें जो है वो प्रॉफिट्स के अंदर देखने को मिलती है। अब बात अगर हम करें यहाँ पर नॉन परफॉर्मिंग असेट्स की, तो लास्ट ईयर थे समथिंग अराउंड 65,563 करोड़, लास्ट क्वार्टर में थे 51,262 करोड़, इस क्वार्टर में 47,582 करोड़ के। तो एनपीएस भी बैंक के जो है वो yearly as well as quarterly दोनों बेसिस के ऊपर हमें शार्पली कम होते हुए देखने को मिल रहा है। तो प्राइवेट बैंक से अच्छे नंबर्स तो यहाँ पर जो है वो पीएसयू बैंक्स लेकर आ रहे हैं, बीओबी के भी काफ़ी बढ़िया थे और यहाँ पर पीएनबी ने भी आउटस्टैंडिंग नंबर्स पोस्ट किए हैं।